ललता सकी उपासना ज्यों शिंगन को के लेकिन प्रैमी जनों ये जो ललता जू की उपासना है ये तो शिंगने के दूद सद्रत है शिंगने का दूद और गंगाजी का जल ये तो शिंगनी के दूद के शमान है गंगाजी के जल के शमान नहीं ये शिंगनी के दूद के शमान है गंगाजी का जल कोई भी पान करेगा शहे जुहरस को हरी मारक प्रसस्त होगा लेकिन शिंगनी का दूद तो कोई पचाई नहीं सकता है गुण तो बाद में दर्शत होगा इसको पचाने की किसी की सकती हो पचाई नहीं सकता है महरास्री बोले गंगा जल को पचाने की सकती इसलिए जनम मिला है सब के अंदर है लेकिन सिंगनी के दूद को पचाने की सकती सब के अंदर नहीं कौन की अंदर है के बच्चा के भीट और घट करे बिनासन कुंदन के बासन महराज बोले जो शिंगिन को खीर है कुंदन के बासन ये स्वण पात्र में रुख पाता है सिंगनी के दूद का शुभाव है और किसी धातू पात्र में अगर कर दिया तो वो पात्र तूट जाता है और दूद फैल जाता है गिर जाता है और तो के तो स्वण सुद्द स्वण पात्र है सोने का परतन है उसी में रुखता है सिंगनी का दूद और या उसका जो बच्चा होगा उसके पीट में बुलवेर जी महराज तीसरी जगे सिंगनी का दूर तो महराज स्री ने पताया जो कैसा देश है ये छकी रहें छवी माधुरी छवी बारुनी ये रशिक जन एक मात्र विहरी विहरन की छवी में छकी रहते हैं नेनन पर से गारणू देग दुएन को ख्याल आरूहन अवरोहनी करत रहें दुनरैन भगवत रशिकनन की धन्धन दूनेन ये तो आरूहन अवरोहन विहरी विहरन सुर्तारं सुर्तमद्द सुर्तान अवलोकन बिहार अंग्शंग बिहार आध आध बिहारी बिहारन रसरहश में निमगन और ये सहेच्रियां अपने हाभ भाव संस शंकेतन ते ये ललता जू सहेच प्रिया प्रितम कू अनवरत अखंड रूप से तो जो कभी बिहार तनक हूँ कभी ब्राम ना लिवे है प्रिया प्रितम को ऐसो बिहार ऐसो नित इसलिये तो नित बिहार है जहां मतलब